Very warm welcome to all my champions of class 6. Champions we are here with the chapter called as body movements के बारे में पढ़ने वाले हैं. पेटा body movement chapter है, बहुत ही interesting chapter है. हमारी body के अंदर क्या movements हो रहे हैं? अगर मैं अब dance कर रहा हूं तो मेरी body बहुत move कर रही है. Now इसके पीछे reason क्या है? What is the reason behind this? Also हम थोड़े से और-और organisms के बारे में पढ़ने वाले हैं. वो कैसे move करते हैं? हमारी body कैसे move करते हैं? बस ये chapter में पढ़ने वाले हैं? Nothing else. It's very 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 simple chapter. अच्छे से बटा revise कर रहे हैं. I am sure everybody is ready. सभी बच्चे तयार है तो शुरू करते हैं class को. So this chapter is my body movements. Body movements. Now body movement chapter के नाम ही सब कुछ बता रहा है बटा. कोई हमारी body कैसे move कर रही है? Now if I am moving, मेरी body अब move कर रही है तो इसके पीछी reason क्या है? Dance करते हैं कोई लोग, कोई animals कैसे चलते हैं, कोई animals उडते हैं, कोई animals swim करते हैं. इसके पीछी reason क्या है? What is the reason behind this? So that we are going to talk in this chapter. Now first of all we are going to talk about humans. हम बात करने वाले हैं humans के बारे में बस समझ लेना बस और कुछ नहीं बेटा. Humans की बात करता हूँ, हमको पता है humans का एक picture बनाता हूँ, पूरा का पूरा समझ में आने वाला इसके अंदर. यह है हमारा mouth, यहाँ से शुरू हो रही है neck और neck के यहाँ से मेरी यह fingers, fingers. यह मैं किसी एक छोटी सी girl की photo बना रहा हूँ बाता. Okay, now see. This is a girl. Now, इस girl की मैं बात करता हूँ, बटा, यह जो body है, हमारी जो body है, इसके अंदर अगर यहाँ पे हम touch करेंगे, इसके अंदर यहाँ पे अगर हम touch करेंगे, कहीं पर भी touch करेंगे, तो बटा, एक hard चीज दिख रही है, बहुत ही मजबूत चीज़ है, hard, hard, hard चीज़ हैं, अब hard चीज़ हैं क्या, यह हमारी है, बहुत सारी bones, इसको बोलते हैं, हडियां, यह जो bones है, इस bones से मिलकर के, बटा, क्या है, हमारी body अंदर से बनी है, यह bones आपस में ऐसे जुडी हुई है, और finally हमारी body पूरी क्या है, यह bones से एक बनी हुई है, if I talk about, यह एक बटा skeleton देखा यह skeleton होता है, हमारी body के अंदर, जो भी bones होती है, उन bones को सिर्फ दिखाया गया है, मैंने experiment भी किया था, उसके अंदर सिर्फ यह हडियां दिख रिये ही, these are the bones, यह पूरी bones है सिर्फ, यह bones guys आपस में मिलती है, बटा, इन bones को मिला करके, जो यह structure बना है, इस structure को क्या बोलते ह है, skeleton, skeleton क्या हो गया, what is skeleton क्या हो गया, हमारी body, जो अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, तो मेरी body के उपर से skin remove कर दूँ, blood remove कर दूँ, जो भी है, muscles है, वो remove कर दूँ, तो पीछे क्या बचेगा, सिर्फ हडिया बचने वाली है, हडिया जो बचेगी, पूरे इसी shape में होगी जैसा मैं भी दिख रहा हूँ, वो shape क्या है बचा, that is called as skeleton, वो क्या है, skeleton जिसके अदर सारी bones आपस में जुड़ी हुई है, now हमको क्या पढ़ना है, कि यह bones आपस में कैसे जुड़ी हुई है, यह हमको पढ़ने वाला है, पढ़ना है, now see, champions if I talk about bones, यह मेरी मान लो बचा, एक bone है, ठीक है, कोई भी एक हड़ी मान लो, यह bone क्या कर रही है, एक दूसरी bone से आपस में क्या कर रही है, मिल रही है, मान लो कि यह मेरा हाथ है, this is my hand, अब यह जो मेरा हाथ है बचा, यहां से लगा कर, यहां तक एक bone है, एक हड़ी है, ठीक है, यहां से यहां तक एक bone है, ल जो बीच के अंदर दिख रहा है, यहाँ पे बीच में जहां से यह जॉइन हो रही है, इसको क्या बोलते हैं बटा, it is called as joint, यह एक joint है, जहां से दो बोन ऐसे joint हो रही है, this is called as joint, now if I talk about joint, हम सिर्फ इस chapter में main पढ़ने वाले हैं, joint के बारे में बस, that is the important thing, बटा, joint क्यां से कौ से पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ेंगे अलग-अलग type के joints और हमारा chapter लेके जाएंगे, 80% complete कर लेंगे joints में, let's see the very first joint that I am going to talk about is ball and socket joint, socket joint, ball and socket joint, second हम बात करेंगे बटा, hinge joint, hinge joint, third we are going to talk about fixed joint, fixed joint, fourth बात करेंगे, pivotal joint, pivotal joint, बेटा मैंने ये सारे जो joint है, ये एक experiment करके बताया गया है, experiment application के इंदर, जिन बच्चों के पास में course लिया हुआ है, they can see this experiment, मैंने पूरा एक्सपरिमेंट किया है, skeleton में सब कुछ दिखाया है, कि कौन सारे बात करेंगे, part में कौन सा joint है, ठीक है, you can get that, you will be getting it very soon, ठीक है, जो बच्चे आये हैं, जो बच्चे application में वो अभी देख पाएंगे, जल्दी देख पाएंगे, उनके लिए मैंने एक बनाया है, तो वो ये वीडियो जरूर देख पाएंगे, application में, now see, अब हम एक एक करके, सारे joint की बार ball and socket का मतलब क्या है बचा, एक होती है ball, ऐसी goal एक ball होती है, और इस ball के अंदर क्या होता है, एक हड़ी आके ऐसे join हो जाती है, एक bone आई है, इस bone क्या है, इस ball के अंदर ऐसे गूमती रहती है, for example, see बचा, I am going to show you a very important thing, ये मान लो क्या है, मेरी ball है, दिख रहा है, ये इतने bone और इसके अंदर ऐसे fix रहती है, ये joint है, देखो ये bone से बना हुआ है, ये भी मेरी bone है, ये आके fix हो गई है, अब देखो ये fix होने के बाद में ये कहीं भी गोम सकती है, ये जो joint है, इस joint को बोलते है ball and socket joint, देखो ये मेरे joint, दो bones आपस में कहीं भी गोम सकती है, ये तो fix ह लेगिन यह कहीं पर भी घुम सकता है इस जोंट is called as what, इस जोंट is called as ball and socket joint यह हूता का है हमारी body बटा, यहाँ पर देखो, यह जो हात की जो bone है न इस यह जो bone है बटा, यहाँ पर ball and socket join लो, यह हाथ की जो है न, यहाँ पे कौन सा joint है, ball and socket, इसी लिए मेरा हाथ बेटा आप देख लो, कहीं पर भी गुमा लो, यह हर जगा गूम लेता है, everywhere, सब जगा गूम लेगा, reason क्या है, reason यह है कि यहाँ पे कौन सा joint है, ball and socket joint, हमारे यहाँ पे thighs में भी देखो बेटा, pair अपना क ही पर भी गुमा के देख लो, pair भी गूम लेता है, because pair के बीच में भी कौन सा joint है, that is ball and socket joint, very simple, okay, ball and socket joint, समझ में आगे बेटा, बहुत important है, यह होता कहा है, हमारे यह arm के अंदर होता है, और legs में भी होता है, now let's talk about second joint, hinge joint, hinge का मतलब क्या हुआ बेटा, हमने देखा होगा, घर का दर्वाजारी से खोलते हो, imagine करो कि गर का दर्वाजा खोल रहे हो, खोला, वापस से बंद किया, क्या तो मुझ दर्वाजे को उपर नीचे ऐसे भी कुछ भी कर सकते हो, क्या, you cannot do it, because वो एक जगा से fix होता है, side में से fix होगा, इसी लिए सिर्फ ऐसे खुलेगा, ऐसे जा सकता है, आगे जा सकता है, पीछे आ सकता है, वापस गया, वापस आया, क्या इसको यहां रखके इसको तुम हाथ को ऐसे गुमा सकते हो, क्या यह गुमा रहे हो, you cannot do it, because यह joint कौन सा है, hinge joint है, hinge joint में सिर्फ कौन सा motion होगा, गया, आया, two and fourth motion, मतलब आया गया, बस यह motion हो सकत है, knees or elbow, यह कहा होता है, knees and elbow, now if I talk about fixed joint, fixed joint बेटा कहा होता है, see, हमारा जो यह सर है, this head, यह head बेटा सिर्फ एक ही bone नहीं है, पूरी, यह पूरी एक हड़ी नहीं है, यह हड़ी अलग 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 है, य लेकिन ये हिलती नहीं है, कभी आपस में हिलती नहीं, बस एक ही जगा पे रहती है, and that is fixed, एक ही जगा फिक्स रहेगी, इसी लिए क्या बोला है इसको, fixed joint, ये कहा होती है हमारे बिटा, skull में, skull मतलब head, ठीक है, now, अब बात करते हैं, pivotal joint की, किसकी बात कर रहे हैं, pivotal joint, see champions, what happens is, हमारे पीछे यहां पर क्या होती है, यहां पर we have a backbone, एक back एक bone होती है, पूरी लंबी हड़ी होती है, यहां पर touch करके देखोगे न, यह back में एक लंबी bone होती है, हड़ी होती, बहुत लंबी, यह bone जो आकर के यहां पर मिलती है, बिटा, किस से, neck में यहां से, यहां पर मिल called as pivotal joint समझ में आया है, जल्दी से एक बार इसको लिखेंगे it's very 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 important, बहुत important चीज़ा है, I want every one of you to write this, अब बात करते हैं, जल्दी से देख लो now we have to talk about three, four more things the very first one, हम बात करने वाले हैं, एक तो किसकी rib cage, क्या बात करेंगे rib cage, फिर हम बात करने वाले हैं, back bone back bone, फिर हम बात करेंगे, बटा, shoulder bone कुछ bones की बात करेंगे न, shoulder bone shoulder bone, and the last one we will be talking about, pelvic bones, यह हडियां है, क्या है यह, these are bones यह rib cage की बात करता हूँ पहले किसकी बात करता हूँ, rib cage, बटा एक काम करो, अभी जल्दी से अभी बैटे, बैटे है, देखो, आपस में यहां पर अलग अलग हडियां लग रही है यहां तक लग रही है, यहां तक लग रही है यहां पीछे भी लग रही है, पीछे भी लग रही है, यह बटा है क्या, यह ऐसे बनी हुई हमारी bones है, यह हमारी bones है, यह एक क्या है ऐसा एक केज बना हुआ है पूरा ऐसा एक केज टाइप का केज बना हुआ है और इसके बेटा अंदर क्या है हमारा हार्ट है लिवर है सब कुछ इसके अंदर ही है नौ ये जो बोन्स है ये क्या कर रही है एक केज बना रही है मतलब एक पिंजरा बना दिया है किसके लिए हमा एक side में, now see, यह मेरा क्या है, rib cage, rib cage का work क्या, protect करना, काम क्या है, अगर मैं यहापे punch भी मारता हूना, तो मेरे दिल को नहीं लगेगी, बटा, किसको लगेगी, मेरे rib cage को लगेगी, ठीक है, यहापे ऐसे मत बोलना, कभी मेरे दिल पर चोट लगी है, नहीं लगती है, rib cage पे लगती है, got it, now, now we'll be talking about backbone, किसकी बात करेंगे, बटा, backbone, यह जो हमारा, जो पीछे वाला back बता रहा हूं, मैं, यहाँ पर क्या होती है, यह ऐसी ऐसी आपस में टुकडे होए, ऐसी bones होती है, क्या होती है, ऐसे छोटे छोटे टुकडे मिला करके, बटा, क्या होता है, एक ल called as backbone, किसको क्या बोलते है, backbone, अब इस backbone की बात करता हूं, तो यह छोटे छोटे चोटे टुकडे है, इसको क्या बोलते है, वर्टी ब्रे, क्या बोलेंगे, वर्टी ब्रे, let's write down, यह छोटे वाले क्या है, वर्टी ब्रे, now, जल्दी से देख लेंगे, वर्टी ब्रे कितने ह जाती है, this is the backbone, ठीक है, backbone और neck जहाँ पे मिलती है, उस वाले joint को क्या बोलते है, pelvic joint, ठीक है, हमने, sorry, pelvic joint हम नहीं पढ़ेंगे, यह pelvic, pelvic नहीं है, pelvic bone है, now see, वो pivotal joint है, this one is pivotal joint, अब बात करते हैं shoulder bone की, यहाँ पे shoulder में जो बोन होती है, बस इसी को क्या बोलते है, shoulder bone, pelvic bone की बात करूँगा बेटा, pelvic bone कौन सा होता है, अगर मैं यहाँ पे ऐसे नीचे बैट जाता हूँ, तो यह वाला नीचे वाला यहाँ वाला जो portion होता है, यह नीचे वाला portion, जहाँ पे हम बैटते हैं, कहीं पर भी बैट जाओगे न, तो इस वाले portion बैट होगे, यहाँ पे यह structure होता है, नीचे वाला जिसके हम बैटते हैं, अगर मैं नीचे बैट हूँगा, तो मैं किस पे बैट रहा हूँ, pelvic bones पे, that is what is my pelvic bone, ठीक है, very simple, okay, now, bones हमने पढ़ लिया है, अब हम बात कर रहा है, एक और important चीज़ की, हम बात कर रहा है, यह हमारी जो कान होता है, एक बा आच करो, सभी बैट रहा हमारा है, यह वाला जो हमारा है, यह तो बिलकुल soft है, बोन्स बहुत जादा hard है, लेकिन यह तो ना जादा hard है, ना जादा soft है, यह अलग चीज़ है, इसको क्या बोलते हैं, बाता, cartilage, क्या बोलेंगा इसको, cartilage, cartilage, यह हमारे का होती है, ears के Simple Now हम जब ही Move करते हैं When we move हम कैसे Move करता है हम मूफ करते है, जब हमारे Joints आपस में work कर रहा है है कितने चाहिए चाहिए अगर यह CHOSP प्र मेरे हाथ यह यही डांस करрата यह यह dance कर पाता एसे नहीं कर पाता है ऐसे वापस,ाही आम पाता क्यूं ? of animals, gates का मतलब क्या हो बटा, कैसे वो चलते हैं, कैसे वो चलते हैं, हम बात करेंगे सबसे पहले बटा, earthworm की, earthworm कैसे चलता है, earthworm की पिच्चर दिखेगी तुम्हें अभी, earthworm की पिच्चर दिखने वाली है, I am sure everybody, सभी बच्चों को earthworm की पिच्चर देखेगी, earthworm दिखता कैस earthworm दिख सब्को, यह earthworm होता यह चलता कैसे पते हो, यह मानलो मेरा earthworm है, यह earthworm के अंदर bons नहीं होती, हड्या नहीं होती है, यह करता क्या है बटा, मानलो मैरतworm हूँ, यह आगे वाला portion यह पीच्च्चे वाला artworm, earthworm क्या करेगा यह पीच्चे वाला portion को ऐसे ही रखेगा, और एगे वाले पोर्शन को उठाकर आगे चला जाए में पिर आगे वाले को रोख देगा फिर इहां से पीछे आ जाएगा फिर देख लो समझनाया या या ये ईर्थवाँ मानन लो ये आगे वाले पोर्शन ए अar मैं जो खड़ा का sono ये पीछे वाले पोर्शन है earthworm इस portion को उठा करके आगे रखेगा, इसको fix करेगा, फिर पीछे से आगे आ जाएगा, फिर वापस से उठा के वापस आगे रखेगा, fix करेगा, पीछी से आ जाएगा, this is how my earthworm moves, समझ में है, very simple earthworm, now if I talk about the second one, second की बात करता हूँ बिटा, मैं बात कर रहा हूँ snail की, photo दिख र वाला portion है, एक hard covering है, एक shell बोलता है इसको, ये मेरा क्या है, this is my snail, very simple, snail के बाद में मैं बात करने वाला हूँ बिटा, birds की, birds क्या होती है, birds I am sure, every one of you know this, birds जो होती है, उनकी bones बिटा क्या होती है, बिल्कुल हलकी होती है, hollow बोलता हूँ, हलकी होती है, हलकी होने से क्या होगा बिटा, उनके जो feathers होते हैं, feathers से वो bones, वो मारी birds क्या उखन पाती है, उड़ पाती है, I am sure every one of you know this, then we are going to talk about cockroach, cockroach की बात करता हूँ बिटा, जो cockroach होते हैं, वो क्या होते हैं, उपर क्या बिटा, उड़ भी पाते हैं, उड़ भी सकते हैं, चल भी सकते हैं, सब कुछ कर सकत हैं मेरे cockroach, ये उपर बिटे दो wings भी होते हैं, और तीन pairs होते हैं, पैरो के क्या होते हैं, थ्री pairs of legs, this cockroach have, now ये cockroach नहीं है, ये cockroach है, उपर दो wings होते हैं ऐसे, ठीक है, ये तीन pairs होते हैं, पैरो के, पैर से भी चल सकते हैं, उड़ भी सकते हैं, ये मेरी birds होती है, ये birds की wings है मान लो बिटा यह विंग्स है यह उड रही है मेरी बर्ड यह मेरा स्नेल है ऐसा ठीक है very simple now let's move on and talk about the fifth one that is fish यह जो fish होती है बिटा fish हमेशा क्या करती है swim करती है swim करती है swim कहा करेगी पानी में करती है of course yes now बिटा पानी में fish swim तो करेगी लेकिन यह जो fish है इसकी shape कैसी होती बिटा देखो ऐसी shape होती ऐसी ऐसी shape क्यों होती because पानी जब आएगा यहां से तो आराम से यह swim कर पाएगी और पानी यहां से चला जाएगा सोचो कि अगर fish का shape ऐसा होता तो पानी यहां से आता तो इसको जाने नहीं देता बिटा बहुत मुश्किल से जा पाती यह shape है इस वज़े से पानी जो भी सामने होगा वो यहां से चला जाएगा और fish बहुत ही तेजी से swim कर सकती है this shape is called as what इस shape को बोलते है streamlined क्या बोलते है बिटा streamlined shape streamlined shape बहुत सारे मेरी जो birds होता है उनका shape भी streamlined होता है and just because of that यह animals अराम से हवा में उड़ सकते हैं और पानी में भी चल सकते हैं इनकी copy करके हमने बहुत सारी चीज़ों को streamlined बनाया है aeroplane को देखना बिटा streamlined होती है because friction कम लगता है friction क्या होता है हम आगे वाली क्लासों में पढ़ने वाले है so this is what the chapter is यह chapter है हमारा खतम हो गया है I am sure यह सभी बच्चों को मेरे समझ में आ गया होगा बहुत ही simple chapter है हमने क्या पढ़ा इस chapter में बिटा एक बार वापस से मैं पूरा बता देता हूँ very simple हमने start किया है body movement और body movement में what we have done we had a word regarding skeleton skeleton के बाद में बिटा हमने skeleton के अंदर क्या पढ़ा है सबसे पहले हमने पढ़ा है joint joints होते हैं हमारी body में और क्या होते हैं बिटा bones और क्या होता है cartilage now joints के अंदर हमने अलग-अलग type के joints पढ़ा है what type of joint we have studied सबसे पहले ball and socket joint ball and socket second one हमने क्या पढ़ा है hinge joint hinge joint then we had a word regarding hinge joint fixed joint fixed joint and the last one that is pivotal joint pivotal joint now bones के अपारए में हमने बात कि थी कौन सी कौन सी बात कि थी बटा shoulder bone shoulder के बाद में हमने बात कि थी pelvic bone pelvic bone and pelvic bone के बाद में हमने बात कि थी backbone बैक बोन में we have 33 वर्टिब्रे बैक बोन very simple now cartilage कहा होता है बैटा हमारे ears के अंदर होता है ये mainly ears now ये skeleton के अंदर हमने ये पढ़ लिया है फिर हमने बात की है gates of animals किसकी बात की बैटा? gates of animals कैसे animals मेरे चलते हैं gates of animals now now इसके अंदर हमने कौन से कौन से animals की चर्चा की है थोड़ा थोड़ा पढ़ा एक बार जल्दी से बिटा बता दो मुझे earthworm की बात की है snail की बात की है birds after birds we had a word regarding cockroach cockroach के बाद में हमने एक और बात की है बिटा किसकी fish very simple अब एक और बता रहा हूं बिटा snakes snakes क्या करते है snakes बिटा slitter करते है snakes क्या करते है slitter करते है चलते हैं नहीं है snakes एक बार ये जल्दी से बना दोगे बिटा I want everyone of you to note this down सभी बच्चे बना देंगे ये now ये हमने बात की है पूरे body movement की now बिटा ये body की मैं बात करता हूँ jus muscles होतstी है अब एक रम syllables now muscles की मैं बात करता हूँ muscles किया होती बिटा ये देखो मेरी muscles normally ऐसे है लेकिन जब ये contract होती है तो ये बड़ी बन जाती है muscles जब contract होगी तो ये बड़ा shape बन जाता है अभी मेरी बॉड़ी कम हो गई यह पहरे जादा थी यह contract हो रही है जैसे ही muscles वापस से release हुई बटा यह muscles वापस से same जगा पर आ गई है जैसे है किया contract हो गई और यह बड़ा shape हो गया ठीक है now this is what the chapter is I want everyone of you to बटा बार बार देख लाना को पूरे chapter को पूरी class हमने इसके chapter के बारे में एक एक छोटी छोटी चीज application में हमने पढ़ी है बच्चों ने देखी होगी जो बच्चे application में अभी registered नहीं है उनके लिए भी free course है I want everyone of you to go to the revision thank you so much bye bye and take care